So hey guys, welcome to TechFAQ channel. कैसे हैं आप लोग? गाइस, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक privacy app के बारे में जो कि आपके फ़ोन की प्राइवेसी को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर देगी और पहले से ज़्यादा इन्हेंस कर देगी। अब गाइस, ये एक इंडियन ऐप है, जैसे कि आप देख सकते हो ये है वो ऐप burner guard. अब गाइस, ये एक पॉपुलर indian creator द्वारा बनाई गई है जिनको हम सभी जानते हैं, तकनीकी ज्वालक यानी tech burner. अब ये उन्हीं की टीम के द्वारा डेवलप की गई है ऐप और काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जो फीचर्स इसके अंदर इंटीग्रेट किए हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं जो कि किसी और ऐप में शायद आपको ना मिले। अब गाइस, ये ऐप आपको play store पे ईजिली अवेलेबल हो जाएगी burner guard नाम से। और इस ऐप की पहली खासियत ये है कि ये काफ़ी लाइट ऐप है। इसका साइज़ सिर्फ 3.4 एमबी है, यानी अगर आप इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हो तो आपके फ़ोन पे कोई भी लोड नहीं पड़ेगा। बिल्कुल ईजिली आपका फ़ोन इस ऐप को हैंडल कर लेगा, जो कि इस ऐप का पॉजिटिव पॉइंट है। अब गाइस, इस ऐप को ओपन करते हैं और देखते हैं कि एक्चुअल में इसमें ऐसा क्या फीचर है जो इसको काफ़ी अलग बनाता है। तो इसको ओपन करते हैं और गाइज, एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एक लाइट ऐप है, काफ़ी ज़्यादा you know देखने में अच्छा लग रहा है। स्कैन का ऑप्शन है, स्कैन करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या हमें शो होता है। ओके, स्कैनिंग तो स्टार्ट हो चुकी है और इंटरफेस गाइज देखने में बहुत ज़्यादा सिंपल है, आपको मुश्किल नहीं होगी इसको समझने में। बिल्कुल कॉमन इंटरफेस है, बिल्कुल लाइट है। और सामने आप देख सकते हो रिस्की एक्स्ट्रा सेफ, यानी इसमें आपको ऐप्स बताएगा कि आपके फ़ोन में कोई रिस्की ऐप तो नहीं, या फिर वो ऐप्स जिनको आपने एक्स्ट्रा परमिशन दे रखी हैं वो ये ऐप्स हैं। टोटल टोटल सिक्स ऐप्स ऐसी हैं जिनको मैंने परमिशन दे रखी है एक्स्ट्रा, और टोटल इलेवन ऐसी ऐप्स हैं जो सेफ़ हैं, जो कि स्मार्टफोन को कोई भी हार्म नहीं पहुंचाएगी। और उसके अलावा देख सकते हो टॉप में लेफ्ट कॉर्नर में आपको मेन्यू का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप जो है अपने फ़ोन की सिस्टम ऐप्स को भी यूज़ कर सकते हो और स्कैन कर सकते हो। तो आपको काफ़ी ऑप्शंस मिलते हैं स्कैनिंग के भी। और इसके अलावा डार्क मोड भी मिल जाता है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। सभी ऐप्स के अंदर हमें अब देखने को मिलता है डार्क मोड। और एक्स्ट्रा ऐप्स में अगर आप किसी ऐप को परमिशन डिनाई करना चाहते हो या फिर अलाउ करना चाहते हो तो सिंपली उस ऐप को क्लिक कीजिए और सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। और अगर आपको परमिशन नहीं देनी तो सिंपली रिवॉक पे क्लिक कीजिए और उस ऐप की परमिशन को डिनाई कर दीजिए। जैसे मैं माइक्रोफोन को डिनाई करता हूँ, वो आपके ऊपर है कि आपको किसी ऐप की परमिशन डिनाई करनी है या अलाउ करनी है। बाकी आप देखिए फाइव ऐप्स रह गई। और एक्स्ट्रा फीचर्स में आप देख सकते हो टूल्स में ये प्राइवेसी इंडिकेटर। अब गाइस, ये वही फीचर है जिसके बारे में मैं बता रहा था कि ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है। अब गाइस, इस फीचर के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये फीचर सबसे पहले iOS 14 में आया था, यानी आईफोन में। जब iOS 14 लॉन्च हुआ था तो ये feature as a recorder indicator के नाम से आया था।
जिसमें अगर आपके फ़ोन का माइक्रोफोन इस्तेमाल होता है आपकी परमिशन से या फिर आपकी परमिशन के बिना, तो वहाँ आपको एक छोटा सा इंडिकेशन मिलेगा जिससे आपको पता लग जाएगा। और ऐसा ही ये फीचर है कुछ, इसका नाम प्राइवेसी इंडिकेटर है। यहाँ आप देख सकते हो आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे माइक्रोफोन का, यानी अगर आपके फ़ोन का माइक्रोफोन यूज़ होगा तो ऑरेंज इंडिकेटर शो करेगा, कैमरा यूज़ होगा तो ग्रीन इंडिकेटर, और दोनों ही यूज़ होंगे तो रेड इंडिकेटर शो होगा। जैसे कि आप देख सकते हो टॉप में रेड इंडिकेटर शो हो रहा है, इस टाइप का ही इंडिकेटर शो होगा। और इसकी आप पोजीशन भी चेंज कर सकते हो एज पर योर अकॉर्डिंग्स, और इसका आप साइज़ भी चेंज कर सकते हो। देखिएगा इस साइज़ आप छोटा या बड़ा कर सकते हो, तो ये आपके अकॉर्डिंग सेट हो जाएगा। और इसके अलावा आपको सिंपली परमिशन देनी है इसको कि ये फीचर ये यूज़ करे और आप इसको यूज़ कर पाओगे। और लॉक का फीचर इनेबल कर देना है, जिससे आप कोई भी ऐप की परमिशन देते हो या फिर लेते हो, वहाँ आपका सारा रिकॉर्ड यहाँ पे शो होगा। तो ये कुछ फीचर है जो आपको इसमें मिलता है। अब देखते हैं टेस्ट करके कि ये फीचर एक्चुअल में वर्क कर भी रहा है या नहीं। तो हम रिकॉर्डर टेस्ट करते हैं, जिसमें हमें पता लगा कि माइक्रोफोन वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये माइक्रोफोन ऑन हो गया और गाइस आप देखिए ऊपर जो एक छोटा सा इंडिकेटर शो भी हो गया है, जिससे हमें पता लग रहा है कि हमारे फ़ोन का माइक्रोफोन यूज़ में है। अब कैमरे का देखते हैं कि कैमरे में एक्चुअल में ये शो करता है या नहीं। ओके गाइस, कैमरा जैसे ही ऑन हुआ यहाँ पे ग्रीन इंडिकेटर आ गया। आप देखते हैं वीडियो में, जिसमें हम दोनों ट्राई करेंगे, कैमरा और माइक्रोफोन। ओके गाइस, देखिए ये रेड इंडिकेटर यहाँ पे शो हो रहा है, यानी माइक्रोफोन और कैमरा दोनों ही यूज़ में है। तो ये बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपके फ़ोन का माइक्रोफोन और कैमरा यूज़ में है या नहीं, आपकी परमिशन से या फिर आपकी परमिशन के बिना। और गाइस अगर आप इस ऐप को इस्तेमाल करते हो तो शायद आपको पता होगी ये फीचर कितना कमाल का है, कितना यूज़फुल है। और अगर आप इस फीचर को यूज़ नहीं करते हो तो गाइस आप यूज़ करके देखिए, क्या पता आपके काफ़ी काम आए। उसके अलावा बाकी वही फीचर्स है जो आपको किसी और ऐप में मिलती हैं। कैच क्लीनर, यानी आप अपने फ़ोन की जंक फाइल डिलीट कर सकते हो। बल्क अनइंस्टॉल, आप एक टैप में एक से ज़्यादा फाइल अनइंस्टॉल कर सकते हो। और उसके अलावा ऐप परमिशन, जो मैंने आपको बताया कि सारे आपका रिकॉर्ड जो है, सारा रिकॉर्ड इसमें कलेक्ट हो जाएगा। तो ये कुछ ऐप थी जिसमें आपको कमाल के फीचर्स मिलते थे और जिसमें सबसे ज़्यादा अच्छा फीचर प्राइवेसी इंडिकेटर का था, जो कि सबसे पहले iOS में आया था और इस ऐप से ये फीचर एंड्रॉयड में भी आ गया है। तो ये एक काफ़ी अच्छा फीचर है जो इस ऐप को काफ़ी ज़्यादा अलग बना देता है। और tech burner टीम ने काफ़ी अच्छा काम किया कि ये फीचर इस ऐप के अंदर लाए, इसके लिए एक थम्स अप है। और गाइज़ आप अगर इस ऐप को इस्तेमाल करते हो तो अच्छी चीज़ है, और नहीं करते तो आपको इस्तेमाल करना चाहिए और फीडबैक देना चाहिए, जिससे ये ऐप जो है और ज़्यादा इम्प्रूव हो सके और और ज़्यादा फीचर्स इसके अंदर आ सकें, जिससे ऐप और ज़्यादा कमाल की बन जाए। और इसके अलावा भी और ऐप्स हैं जैसे कि फ्रेश वॉल, जिसमें आपको वॉलपेपर्स मिलते हैं, और उसके अलावा और ऐप्स है बर्नर बिट्स, जिसमें आपको लेटेस्ट फैक्ट्स और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पोस्ट मिलते हैं, वो आप ट्राई कर सकते हो।
उसके अलावा एक बर्नर स्कैनर है जिसमें आप डॉक्यूमेंट स्कैन कर सकते हो। तो ये कुछ ऐप्स थी जो tech burner टीम के द्वारा डेवलप की गई, जिसमें सबसे अच्छी ऐप burner guard है, इसको आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो गाइज इस वाली वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।